Hello friends, welcome to our official channel the goal achiever. मैं राम कुमार कर्ण आप का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब के official channel the goal achiever में। जी हां फ्रेंड्स, IBPS CALENDAR आउट हो गया है और IBPS CALENDAR जारी कर दी गई है आईबीपीएस के द्वारा ऑफिशियल वेबसाइट पे। अब बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन ये है कि एग्ज़ाम डेट्स भी दे दिए गए हैं, क्या EXAM CET के अंदर होगा, क्योंकि ये मेंशन है IBPS CALENDAR में। मैं आपको दिखलाना चाहूँगा, जैसा कि आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे, tentative calendar of online CRP for RRBs and PSBs। तो इसमें जो है आरआरबी का ऑफिस असिस्टेंट और ऑफिसर्स के, सबसे पहले मैं एग्जाम डेट बता दूं कि प्रीलिम्स के जो एग्जाम्स हैं ऑफिस असिस्टेंट और ऑफिसर स्केल के, ये अगस्त में शेड्यूल्ड है, यानी कि 7 अगस्त, 13 अगस्त, 14 अगस्त, 20 अगस्त एंड 21 अगस्त को ऑफिस असिस्टेंट और ऑफिसर स्केल 1 के एग्जाम्स प्रीलिम्स करवाए जाएंगे। और सिंगल एग्जाम जो स्केल 2 और स्केल 3 के लिए होता है वो 24 सितंबर को करवाया जाएगा 2022 में। और मेन एग्जाम्स जो है स्केल 1 का जो मेन एग्जाम है वो 24 सितंबर को शेड्यूल किया गया है और ऑफिस असिस्टेंट जो है 1 अक्टूबर को शेड्यूल किया गया है। दूसरा आईबीपीएस क्लर्क की बात करूं तो प्रीलिम्स के एग्जाम्स 28 अगस्त यानी कि 28 अगस्त को, 3 सितंबर और 4 सितंबर को शेड्यूल्ड है और इसके प्रीलिम्स के एग्जाम्स क्लर्क के, और मेन एग्जाम जो है 8 अक्टूबर को करवाया जाएगा, 8 अक्टूबर इसमें दिया गया है। आईबीपीएस पीओ की बात करूं तो 15 अक्टूबर, 16 अक्टूबर और 22 अक्टूबर के इसके एग्जाम डेट हैं और इसका मेन एग्जाम जो है 26 नवंबर को शेड्यूल किया गया है। स्पेशलिस्ट ऑफिसर की बात करूं तो इसके प्रीलिम्स के एग्जाम 24 दिसंबर, 31 दिसंबर को शेड्यूल्ड है और मेन एग्जाम जो है 29 सितंबर, सॉरी 29 जनवरी 2023 को शेड्यूल किया गया है। अब मैं बताना चाहूँगा, जब आप इस पीडीएफ को देखोगे और जब इसको स्क्रीन पे देखोगे तो प्री ऑफिस असिस्टेंट के आगे में स्टार लगा हुआ है, आईबीपीएस क्लर्क के आगे में स्टार लगा हुआ है और नीचे दिया गया है स्टार से related subject to not holding of CET by NRA for group B post. जी हाँ, ऑफिस असिस्टेंट और क्लर्क जो कि ग्रुप बी पोस्ट है, इसमें स्टार इसलिए लगाया गया है, मैं बताना चाहूँगा कि हो सकता है इसमें बताया गया है कि अगर एनआरए ये जो डेट दिए गए हैं इससे पहले एनआरए आ जाता है, इंप्लीमेंट कर दिया जाता है, तो ऑफिस असिस्टेंट और क्लर्क का जो एग्ज़ाम है वो एनआरए सीईटी के अंदर करवाया जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, और उसके सिलेबस जो हैं प्रीलिम्स के वो एनआरए सीईटी के अकॉर्डिंग ही आपको एग्जाम्स देने होंगे, बट जो मेंस होगा वो अकॉर्डिंग टू आईबीपीएस ही कंडक्ट करवाएगी और आईबीपीएस के अकॉर्डिंग ही आपको मेंस का एग्जाम्स जैसा कि चलता आ रहा है उसी के अकॉर्डिंग आपको देना पड़ेगा। तो एनआरए सीईटी में अगर सीईटी कंडक्ट होती है, और ये जो एनआरए और सीईटी है वो स्केल 1 ऑफिसर और पीओ के लिए, यानी कि स्केल 1 ऑफिसर या पीओ के लिए ये इंप्लीमेंट नहीं होगा, ये एनआरए सीईटी के अंदर नहीं आएंगे। सबसे पहली बात, ये बहुत अच्छी बात है कि स्केल वन ऑफिसर हो, चाहे आरआरबीज का या आईबीपीएस पीओ हो, ये आपको एनआरए सीईटी के अंदर इंप्लीमेंट नहीं किया जाएगा। दूसरी बात कि क्लर्क जो है इसको ही एनआरए सीईटी के अंदर लाया जाएगा। अगर एनआरए सीईटी आ जाती है तो पहला एग्जाम जो प्रीलिम्स का है वो हमको एनआरए सीईटी के अकॉर्डिंग देना होगा और मेंस जो है फिर आईबीपीएस के अकॉर्डिंग देना होगा। तो ये काफ़ी थोड़ा मुश्किल भरा है बच्चों के लिए, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग मैं बता, और उसके बाद फिर प्रोसेस ऑफ रजिस्ट्रेशन वगैरह दिया गया है आईबीपीएस के द्वारा। मैं बताना चाहूँगा एनआरए और सीईटी को लेकर कंफर्म रहिए आप कि इस साल एनआरए और सीईटी इंप्लीमेंट नहीं होने जा रही है, नहीं होगी, क्योंकि कोविड को लेके काफ़ी सिचुएशन ख़राब है और गवर्नमेंट अभी तक एनआरए सीईटी को लेकर उनका जो आ, क्या मोटो है, क्या कब करवाएंगे, क्या उसके लिए कौन सा पैनल बनेगा, कौन इसका एग्ज़ाम कंडक्ट करवाएगा, किस तरह एग्ज़ाम कंडक्ट करवाए जाएंगे, क्या सिलेबस होगा, पहला एग्ज़ाम एसएससी पैटर्न पे होगा या बैंक पैटर्न पे होगा, कि कौन सा पैटर्न फॉलो किया जाएगा, कोई फिक्स नहीं है। और इसलिए आप निश्चिंत रहिए कि इस बार यानी कि 2022 में भी आईबीपीएस जो एग्ज़ाम है वो खुद ही करवाएगा और आईबीपीएस के अकॉर्डिंग ही एग्जाम्स कंडक्ट करवाए जाएंगे और एनआरए सीईटी इस साल मेरे अकॉर्डिंग इंप्लीमेंट नहीं किया जाएगा और एनआरए सीईटी नहीं किया जाएगा। और इसलिए आप देखोगे कि आईबीपीएस का जब आप डेट देखोगे तो लग रहा है कि आईबीपीएस बहुत जल्दी में है कि इस बार वो एग्जाम कंडक्ट करवा ले। चूंकि आप देख रहे हो कि आईबीपीएस क्लर्क का मेंस जो कि जनरली जनवरी में, इस बार भी जनवरी 25 जनवरी को शेड्यूल है, इस बार 8 अक्टूबर को ही इसमें दे दिया गया है, 8 अक्टूबर को शेड्यूल किया गया है। और यही हाल ऑफिस असिस्टेंट आरआरबी का भी है कि उसका भी मेन एग्जाम 24 सितंबर को ही दिया गया है, सॉरी 1 अक्टूबर को दिया गया है, स्केल वन 24 सितंबर को है। तो हम लोग मान सकते हैं कि आईबीपीएस जो है इस बार कंडक्ट जरूर करवाएगा। और एनआरए सीईटी को लेकर अभी तक गवर्नमेंट का जो मोटो है यानी कि वो अभी तक क्लियर नहीं है कि वो किस तरह कंडक्ट करवाएगी, इसलिए आप लोग निश्चिंत रहें और अभी से आप लोग आईबीपीएस को टारगेट करें, जो भी एग्जाम आपका टारगेट उसको टारगेट कर कर प्रीलिम्स और मेंस दोनों को साथ में तैयारी करें, तभी आपका रिजल्ट डेफिनेटली होगा। अदरवाइज जब प्रीलिम्स के रिजल्ट आ जाते हैं उसके बाद कोई टाइम नहीं बचता, उसके बाद दिमाग कौन सा डीआई बनाऊं, कौन सा रीजनिंग बनाऊं, इस तरह दिमाग फंसा रहता है। इसलिए आपको साथ साथ जनरल अवेयरनेस और मेंस के जो सेट हैं, मॉक टेस्ट वगैरह आपको साथ साथ बनाने हैं, इसलिए आप लोग रेडी रहिए। IBPS CALENDAR आउट हो गया है और इस बार भी एग्जाम्स जो है आईबीपीएस के अकॉर्डिंग ही होगा। Thank you for watching, keep watching our videos. <clears throat> Sorry friends, अगर आप लोग को कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में ड्रॉप करें, मैं उसके रिप्लाई दूंगा। और जल्द ही मैं इसके रिगार्डिंग एक डाउट सेशन आप लोगों के लिए लाइव लेके आऊँगा, जिसमें आप लोग अपने डाउट्स पूछेंगे और जो भी उसका कंक्लूजन होगा मेरे अकॉर्डिंग अगर तो मैं आपको जवाब दूंगा। Thank you for watching, keep watching our videos.